जय हिंद बच्चों, मैं Anand Chauhan Pathfinder Defence Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से एक बार फिर से सभी का स्वागत करता हूं। आज हम अपने इस चैनल के माध्यम से उन सभी सैनिक स्कूल एंट्रेंस एग्जाम के एस्पिरेंट के लिए एक न्यूज लेकर के आए हैं, क्योंकि जो बच्चे सैनिक स्कूल की तैयारी कर रहे होते हैं लगातार, उनका जो सबसे बेसब्री से जो इंतजार होता है वो फॉर्म का बहुत होता है। बच्चे हमारे क्लासरूम में सर हमेशा पूछते रहते हैं, सर हमारे स्कूल का, हमारे सैनिक स्कूल का फॉर्म कब आएगा, सर राष्ट्रीय मिलिट्री कॉलेज का कब आएगा, यूपी सैनिक स्कूल का कब आएगा, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का कब आएगा। तो ढेर सारे छोटे छोटे बच्चों के मन में ढेर सारे क्वेश्चंस होते हैं हमेशा। तो आज मैं क्लियर कर दूं कि बेटा नोटिफिकेशन जो है captain Manoj Pandey UP Sainik school वो लखनऊ के साथ साथ अभी न्यू सैनिक स्कूल एक बना है उत्तर प्रदेश में गोरखपुर में, तो दोनों के लिए नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो चुके हैं, फॉर्म आ चुके हैं बेटा। तो आज हम इन्हीं नोटिफिकेशंस की बात करेंगे captain Manoj Pandey UP Sainik school के बारे में, किस तरीके से आप फॉर्म भरेंगे, किस तरीके से आपको जो है एडमिशन प्रोसीजर से लेके सारी चीजों की हम बात करेंगे, एग्जामिनेशन प्रोसेस की बात करेंगे, एवरीथिंग, हर एक छोटी से छोटी चीजों को हम प्रॉपर से इस वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो का मेन जो एम है वो ये है कि UP Sainik school, captain Manoj Pandey UP Sainik school exam से रिलेटेड, एग्जाम फॉर्म भरने से लेकर के एग्जाम होने तक रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन हो वो हम सभी एस्पिरेंट्स को, सभी बच्चों को हम इस वीडियो के माध्यम से दे पाए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं captain Manoj Pandey UP Sainik school notification out हो चुका है 2024 से 2025 के लिए। स्टार्ट करते हैं नोटिफिकेशन में कि एंट्रेंस एग्जाम है। खास बात यह है कि इस बार क्या है, इस बार लखनऊ और गोरखपुर, पहले क्या था हमारे पास यूपी सैनिक स्कूल सिर्फ लखनऊ में था, captain Manoj Pandey UP Sainik school, लेकिन अब उसके साथ साथ क्या एड ऑन हो गया, अब बेटा एड ऑन हो गया आपके साथ गोरखपुर का सैनिक स्कूल। तो दो सैनिक स्कूल है। अपॉर्चुनिटी इस बार बेटा ज्यादा बड़ी है आप सभी बच्चों के पास। UP Sainik school entrance exam 24 से 25 के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें ये पूरी तरीके से क्या है, इंग्लिश मीडियम रेजिडेंशियल स्कूल है, ठीक है, जहां पर 6 क्लास से जो है क्या है एंट्रेंस, 6 क्लास से आपको एंट्रेंस मिलता है और 6 से 12 आपकी सीबीएसई बोर्ड के माध्यम से प्रॉपर क्या है बेटा वहां पर पढ़ाई कराई जाती है। एलिजिबिलिटी की बात करें अगर हम, सबसे बेसिक फंडा फंसता है कहां पर एलिजिबिलिटी को लेकर के। क्या है एलिजिबिलिटी? एलिजिबिलिटी सबसे पहली एलिजिबिलिटी जो है वो यूपी सैनिक स्कूल यानी captain Manoj Pandey UP Sainik school की जो पहली एलिजिबिलिटी है वो ये है, एप्लीकेंट और उसके पिता दोनों must be a domicile of क्या, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का निवासी जो होगा, यानी जिसके पास उत्तर प्रदेश का निवास प्रमाण पत्र होगा बेटा, वही जो है पहली शर्त को पूरा कर रहा है, यानी यूपी सैनिक स्कूल का फॉर्म भर सकता है। दूसरा, date of birth, application are invited from applicants born between dates as Given as under for the academic session 2024-25 for appearing in Captain Manoj Pandey UP Sainik School entrance exam to be held on 24 December। देखिए एक चीज क्लियर हो गई इस नोटिफिकेशन से कि 24 दिसंबर 2023 को आपका एग्जाम लगा होगा बेटा। अगर आप क्लास 6 यानी 5th class में पढ़ रहे हैं, 6 क्लास में पढ़ रहे हैं और आपकी अगर एज 2 जुलाई 2 जुलाई 2012 से लेकर के 1 जैन 2015 के बीच में है, ये दोनों डेटें क्या, ये 2 जुलाई वाली डेट और बेटा 1 जनवरी इसको मिला करके, इसके बीच का मतलब इस दोनों डेट्स को मिला करके अगर इसके बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो बेटा कंग्रेचुलेशन, आप फॉर्म भर सकते हैं क्लास 6 के लिए यूपी सैनिक स्कूल के लिए। जो बच्चे 8th class में हैं, ठीक है ना, उन बच्चों की अगर हम बात करें क्लास 9th के लिए, अगर उनकी डेट ऑफ बर्थ परमिट कर रही है 2 जुलाई 2009 से लेकर के 1 जनवरी 2012 के बीच में, तो वो बच्चे भी जो है क्या है 9th class के लिए जो है वो एलिजिबल है अपने डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग बेटा, तो वो भी फॉर्म भर सकते हैं। ये दो तो applicant can appear in the exam as per following details. UP Sainik School Lucknow, यानी कि जो बच्चा लखनऊ में रहना चाहता है, ठीक है, जिसका एम है कि लखनऊ के captain Manoj Pandey UP Sainik school में पढ़ करके पास होना है, हमें 6 से 12 तक पढ़ना है, तो यूपी सैनिक स्कूल लखनऊ के लिए क्लास 6 में क्या है, एक खास बात है, यहाँ पर सिर्फ क्लास 6 में बॉयज जो है वो एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं, गर्ल्स जो है वो 9th class में जाएंगी। यानी जो यूपी सैनिक स्कूल लखनऊ है वहां पर 6 क्लास में क्या है बेटा, सिर्फ लड़कों के लिए एडमिशन मिलने वाला है, जबकि 9th class वाला जो है 9th class के लिए boys and girls both are welcome. लेकिन जो गोरखपुर का यूपी सैनिक स्कूल अभी नया बना है, उसका पहला सेशन स्टार्ट होगा इस बार से, एग्जाम के बाद से, उसमें 6 क्लास में भी बॉयज एंड गर्ल्स अवेलेबल है, सीटें अवेलेबल है, और क्लास 9th के लिए भी बॉयज एंड गर्ल्स के लिए सीटें प्रॉपर यहाँ पर अवेलेबल करी गई हैं। मस्ट नेक्स्ट है पॉइंट इसका देखिएगा, मस्ट है pass class 5th and class 8th for the admission in class 6 and 9th respectively by 20 May 2024 from recognise school. जैसा कि मैंने बताया, अगर आप क्लास 5th और क्लास 8th में पढ़ रहे हैं किसी रिकॉग्नाइज स्कूल से तो ही आप बेटा फॉर्म भर सकते हैं। खाली डेट ऑफ बर्थ होने से ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उत्तर प्रदेश के निवासी होने चाहिए, डेट ऑफ बर्थ सही होनी चाहिए और किसी स्कूल से आप क्या है बेटा 6 और 8th class में होनी चाहिए, तो ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। रिजर्वेशन की अगर हम बात करें बेटा तो out of total vacancy 27% seats are reserved for the OBC, ठीक है, यानी कि अगर आप ओबीसी यानी ठीक है अदर बैकवर्ड क्लासेस के अंतर्गत आते हैं तो 27% सीटें रिजर्व करी गई उनके according, 21% for SC, 2% for ST and 10% for EWS general category. There is only self-finance seat for class 9 boys applicants for UP Sainik School Lucknow. Vimukht Jati will not be considered in the ST category.
इसकी ऑफ रिटन एग्जामिनेशन, एक चीज क्लियर कर दे इस रिटन एग्जामिनेशन से बेटा कि जो एग्जाम है बाबू वो क्या है, वो आपका पूरी तरीके से OMR based होने वाला है बेटा। किसी प्रकार का वहां पर लिखने की कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आपको OMR option, OMR पे आपको गोला भरना है। हर क्वेश्चन के 4 ऑप्शन होंगे, एक सही होंगे, उसको आपको वहां फिल करना होगा। यही चीजें यहाँ पर लिखी गई हैं। रिटर्न क्लियर करने के बाद, ठीक है ना, इंटरव्यू प्रोसीजर है हमारा कहां पर, यूपी सैनिक स्कूल में, यानी कि आपको यूपी सैनिक स्कूल पहुंच करके इंटरव्यू को भी फेस करना पड़ेगा अगर आप जो है यूपी सैनिक स्कूल का हिस्सा बनना चाहते हैं तो। ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर नोट डाउन है। एग्जामिनेशन सेंटर्स कहाँ कहाँ पर होंगे, जो बच्चे इसके लिए फॉर्म भरेंगे वो पहले से माइंड मेकअप कर लें। आगरा, अयोध्या, बरेली, गोरखपुर, झांसी, मेरठ, प्रयागराज, वाराणसी एंड लखनऊ, इतने ही सेंटर हैं टोटल जो कि UP Sainik school examination, entrance examination के तहत यहाँ पर इन शहरों में जो है जो पेपर्स बच्चों के लिए जाएंगे। एग्जामिनेशन फॉर्म भरते वक्त ये चीज क्लियर है कि आप जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें 3 सेंटर, इनमें से आप कोई भी जो है एग्जामिनेशन सेंटर चूज कर सकते हैं और according to availability UP Sainik school आपको 3 में से कोई भी एक सेंटर क्या करेगा, अलॉट करेगा बेटा। Availability of application form, application form भरना कैसे है बेटा, एप्लीकेशन फॉर्म भरना कैसे है, आपको यूपी सैनिक स्कूल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है www.upsainikschool.org पे जाना है और आपको जैसे वेबसाइट ओपन करेंगे उसके होम पेज पर ही ऊपर क्या है, एडमिशन प्रोसीजर का ऑप्शन है। और फॉर्म जो है वो क्या है, 10 सितंबर 2023 से 25 अक्टूबर 2023 के बीच में आपका टाइम पीरियड। हालांकि ये नोटिफिकेशन जो आया था वो 1 सितंबर से आया था, लेकिन टेक्निकल एरर के कारण वेबसाइट पर अपडेट नहीं हो पाया बेटा, अपलोड नहीं हो पाया था ये पूरा पोर्टल, इसीलिए 10 दिन इसको आगे इधर बढ़ाया गया और उधर डेट बढ़ा दी गई है। तो ध्यान रखिएगा 10 सितंबर से लेकर के 25 अक्टूबर के बीच में आपके पास टाइम है। और फॉर्म फीस 1000 रुपए है, ध्यान रखिएगा। फॉर्म फीस कितनी बेटा, 1000 रुपए फॉर्म फीस है। और अगर आप लेट होते हैं, यानी 25 अक्टूबर से पहले अगर आप 25 अक्टूबर तक अगर आप फॉर्म नहीं भर पाते हैं तो बेटा एक विंडो है 26 अक्टूबर के बाद से लेकर के 5 नवंबर के बीच में आप भी अपने फॉर्म को तब भी भर सकते हैं। लेकिन तब क्या होगा, जो 1000 रुपया था भैया वो 2000 रुपये हो जाएगा, यानी कि लेट फीस के साथ बेटा आप अपने फॉर्म को भर पाएंगे 5 नवंबर तक, ठीक है। ध्यान रखिएगा जो भी अपने यूपी सैनिक स्कूल का जो भी फॉर्म है it is totally and completely क्या ऑनलाइन है, कोई भी ऑफलाइन बेस पे फॉर्म नहीं भरे जाएंगे, इसके पूरी तरीके से ऑनलाइन भरे जाएंगे। और ना ही आपको उसको प्रिंट आउट लेके आपको क्या अपने पास सुरक्षित रखना है, स्कूल नहीं भेजना है कि आपने पता चला आपने उसको पोस्ट कर दिया वहां से अपने घर से। Major step in filling the forms are under, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो भी बच्चा पहली बार यूपी सैनिक स्कूल का फॉर्म भर रहा है, क्योंकि बहुत सारे चेंजेस हुए हैं इसलिए मैं बता रहा हूं आपको सारी चीजें। सबसे पहला जो स्टेप है, जैसा कि मैंने बताया, आपको क्या करना पड़ेगा, ऑनलाइन अपने आप को रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। उसी वेबसाइट पर पहला ऑप्शन होता है कि आप उस पर जाएंगे और क्या करेंगे, उसको ऑनलाइन अपने आप को रजिस्टर करेंगे और एक यूजर नेम और पासवर्ड क्या करेंगे वहां पर जनरेट करेंगे।
इसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म स्टेप 2 में आप पूरा एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे, वेल डिटेल्ड फॉर्म होगा, सारे डॉक्यूमेंट्स रख करके आपको अपने पूरे फॉर्म फिलअप करने होंगे। और फिर आपको तीसरे स्टेप पे क्या करना है भैया, पैसा देना है 1000 रुपए, यानी कि अगर आप विद इन डेट अगर फॉर्म फिल करते हैं तो you have to pay 1000 rupees as a examination fee. Step 4, जैसा कि मैंने कहा था, प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, प्रिंट ले लीजिए एप्लीकेशन फॉर्म, अपने पास रख लीजिए, भेजना कहीं नहीं है बेटा। स्टेप 5 करेक्शन विंडो, गलती से भी अगर आपने कहीं आधार कार्ड नंबर गलत डाल दिया, डेट ऑफ बर्थ गलत डाल दी, कुछ भी चीजें अगर आपने गलती से अगर आपने सबमिशन के बाद आपने देखा प्रिंट आउट में कुछ चीजें गलत है, तो don't worry, आपको एक करेक्शन विंडो दिया जा रहा है यूपी सैनिक स्कूल की तरफ से। और उसमें क्या है कि आप 8 नवंबर से लेकर के 10 नवंबर, यानी 8, 9, 10, 3 दिन का विंडो है। इस 3 दिन के दौरान आप अपने फॉर्म को एडिट कर सकते हैं, अपने एप्लीकेशन फॉर्म को। Step print admit card, admit card जो है भैया वो क्या है, 10 दिसंबर के बाद आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा बेटा हर हाल में। और एडमिट कार्ड डाउनलोड करके क्या है आपको एग्जामिनेशन में अपेयर होना है, जहां भी आपको जिस भी रेस्पेक्टिव स्कूल या जिस भी शहर में आपको सेंटर मिलेगा वहां पर जाना है और आपको अपनी परीक्षा को देना है। और उसके बाद आपका रिजल्ट बाद में आ जाएगा बेटा। Applicant can download print out admit card after 5 December by login their account using their login. हाँ भैया, अपना जो है जो भी अकाउंट है, जो भी यूजर नेम और पासवर्ड आपने बनाया था उसे याद रखना पड़ेगा, ये बहुत मैंडेटरी है, ठीक है। आजकल से सभी एग्जामों में ये चीजें हो रही हैं कॉमन, तो वो आपको यूजर नेम और पासवर्ड आपको याद रखना, उसी से आपको हमेशा क्या है एडमिट कार्ड हो गया, रिजल्ट हो गया, सारी चीजें आपको उसी से वहां पता चलने वाली है। Application fee is 1000 rupees. Late fee अगर लगेगी, यानी कि 25 के बाद अगर आप गए फॉर्म फिल करने के लिए तो आपको 2000 रुपए देने पड़ेंगे, लेट फी वाला है, ठीक है। लास्ट डेट 25 अक्टूबर रखी गई है, 5 बजे शाम तक, इस चीज का भी ध्यान रखना है भाई। Last date including late fee 2000 रुपए हो जाएगी 5 नवंबर तक शाम 5 बजे तक, ये भी इस चीज का ध्यान रखना है। Date of entrance exam 24 December, 24 दिसंबर को आपका एग्जाम लगा है। सितंबर में हम खड़े हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, तो लगभग 4 महीने का आपके पास समय बचा है। और आप इस 4 महीने में, ठीक है, अगर आपने अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से अगर किया तो डेफिनेटली आप यूपी सैनिक स्कूल लखनऊ या यूपी सैनिक स्कूल गोरखपुर का हिस्सा हो सकते हैं। इतना हमें जो है आप पर बेटा यकीन है, और हर बच्चे हर साल ऐसा करते ही हैं। रिजल्ट जो है बेटा करीब फरवरी में आपको जो है, फरवरी में आपको रिजल्ट मिल जाएगा इसका। स्कूल फीस सबसे बड़ा क्वेश्चन गार्जियन का होता है कि सर स्कूल फीस कितनी लगेगी, पैसा कितना लगेगा, हमारे बच्चे का नाम आ गया सर, क्या हम स्कूल फी पे कर पाएंगे?
इस क्वेश्चन का जवाब देने के लिए मैंने इसीलिए इस वीडियो को प्रॉपर तरीके से शुरू से लेकर अंत तक बनाया है कि जो स्कूल फी है, परेशान होने की जरूरत नहीं, सिर्फ भैया पर एनम 35,000 रुपए, 35,000 रुपीज फी जो है वो सैनिक स्कूल लेता है, जिसमें सारी चीजें जो है वो क्या है वो इंक्लूड होती है। इस चीज का ध्यान रखिएगा, ओनली 35,000 रुपीज, ठीक है ना, जिसमें आपके बच्चे को प्रॉपर तरीके से 6th class 7th class हर साल आपको जमा करना पड़ेगा फीस। तो 6th class में अगर आप जा रहे हैं तो या 9th class में जा रहे हैं तो आपको इतना ही पैसा देना पड़ेगा पूरी पढ़ाई के लिए, जहां पर आपको रहना, खाना, sports, everything included it in. The following document certificates to be brought in original one photocopy verification at time. जब आपका रिटर्न हो जाएगा बेटा तो आपको अपने डॉक्यूमेंट का क्या है प्रिंट आउट, डॉक्यूमेंट के एक एक सेट फोटोकॉपी लेके जानी है for the document verification. Domicile certificate of the applicant issue by the competent authority, यानी कि आपको निवास प्रमाण पत्र अपडेटेड होना चाहिए, ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश के जिस भी जिले में आप रह रहे हो। कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप रिजर्वेशन के अंतर्गत आते हैं तो आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है यानी जाति प्रमाण पत्र है वो भी आपका अपडेटेड होना चाहिए। Birth certificate issue by birth certificate must be required, ध्यान रखिएगा बर्थ सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए आपका, ताकि वो आपकी एज को वैलिडेट कर पाएंगे। The following document certificates to submitted at the time of admission. अब हम बात करते हैं एडमिशन के समय किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत लगती है यूपी सैनिक स्कूल में। बेटा यूपी सैनिक स्कूल में सबसे पहली चीज क्या है, टीसी लगनी चाहिए आपके पास, टीसी होनी चाहिए। यानी अगर आप 6th class में एडमिशन ले रहे हैं तो 5th class का आपका टीसी होना चाहिए भैया। 9th में ले रहे हैं तो 8th class का टीसी होना चाहिए। Domicile certificate of applicant issued by the competent authority in original and self attested copy. Domicile यानी जाति जो निवास प्रमाण पत्र है वो क्या ओरिजिनल होना चाहिए और उसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी होनी चाहिए आपके पास। कास्ट सर्टिफिकेट भी ओरिजिनल होना चाहिए, उसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी होनी चाहिए, स्वप्रमाणित जिसे कहते हैं। And agreement bond on ₹100 non judicial stamp, 100 रुपए का स्टैम्प पेपर भी आपको लगेगा वहां पर बेटा। Affidavit on 10 rupees non judicial stamp regarding anti ragging and domicile, 10 रुपए का भी एक और एडिशनल आपको एफिडेविट लेके जाना है जिसे आप स्टैम्प पेपर के तौर पे आप कंसीडर करते हैं। Birth certificate of applicant issued by नगर निगम, नगर पालिका, जिला पंचायत अधिकारी in original and self attested copy, यानी जो आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट है वो भी आप ओरिजिनल और उसकी एक जो है अटेस्टेड कॉपी वहां पर सबमिट करनी होगी। Self attested copy of Aadhaar card of every applicant, ठीक है ना, यानी आपका जो आधार कार्ड है उसकी एक फोटोकॉपी होगी जिसमें आपको सेल्फ अटेस्ट करके भी उसे आपको वहां पर इंक्लूड करना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा। Marksheet of class 5th and class 12th, class 8th for admission in class 7th and 9th respectively in original, यानी कि आपके पास जो डॉक्यूमेंट है यहाँ पर बेटा 6 होगा, वहां 9th होगा, 9th 6 and 9th, तो पांचवें और पांचवें और आठवें यानी फिफ्थ एंड एट्थ की जो बेटा मार्कशीट है वो भी आपको वहां पर जो है ओरिजिनल फॉर्म में सबमिट करनी पड़ेगी। And thank you so much. ये जो पूरी इंफॉर्मेशन है यूपी सैनिक स्कूल की, तो इन सभी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अभी आपका 24 दिसंबर को एग्जाम लगा हुआ है। उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि 25 October is the last date to fill your form. ठीक है, जितनी जल्दी हो पाए बेटा जाके फॉर्म फिल करिए। फॉर्म फिल करने के बाद आप जो है अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दिए, बेहतर से बेहतर कर दिए, ज्यादा से ज्यादा आप टाइम दीजिए। और अगर आप बेहतर करते हैं, अगर आप बेहतर तरीके से अपनी तैयारी को अंजाम देंगे तो डेफिनेटली आप क्या होगा, आप आने वाले समय में नेक्स्ट ईयर आप जो है यूपी सैनिक स्कूल का हिस्सा होंगे, चाहे वो लखनऊ हो सकता है या वो गोरखपुर हो सकता है। बाकी अगर जिन बच्चों को यूपी सैनिक स्कूल की तैयारी करनी है वो Pathfinder Defence Academy में आ सकते हैं, यहाँ के नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और क्योंकि हमारे यहाँ पर सेपरेट बैचेस चलते हैं यूपी सैनिक स्कूल के, जहाँ पर हमारे बहुत सारे बच्चे तैयार करते हैं अपने आप, हर साल जिस अपने आप को तैयार करते हैं, और हर साल बहुत ज्यादा मात्रा में बच्चे यहाँ से सेलेक्ट होते हैं, चाहे वो यूपी सैनिक स्कूल हो, चाहे वो ऑल इंडिया सैनिक स्कूल हो, चाहे वो राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल हो, चाहे वो RIMC हो। तो सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत रहेगा Pathfinder Defence Academy के सैनिक स्कूल बैच में। तो आप जल्दी से अपने आप को एनरोल कर लें और एनरोल करके अपनी सीट बुक कर लें, क्योंकि 24 December is the last date of your examination. ठीक है, तो जितना ज्यादा समय आपको और हमें मिलेगा उतना ज्यादा इफेक्टिव होगा बेटा आपके लिए। ठीक है, ओके बच्चा, जय हिंद, जय भारत।